हेलो फ्रेंड्स आपका श्री अनंता टुटोरियल्स में स्वागत है इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबाईए ताकि नई वीडियो आपको मिलती रहे हेलो फ्रेंड्स मैंने आपको पिछले वीडियो में present tense के बारे में बताया था जिसके अंतगत मैंने आपको बताया था present indefinite tense, present continuous tense और present perfect tense आज मैं आपको बताऊंगी present perfect continuous tense के बारे में इसके कुछ rules और examples बताऊंगी जो आपके हिंदी to English translation के लिए important है present perfect continuous tense rule first के अंतगत हम देखते हैं कैसे sentence को हम पैचानेंगे कि यह present perfect continuous tense का sentence है तो work start from past and continue in present rule second के अंतगत हम देखते हैं इसमें तीन तरह के sentence होते हैं पहला होता है affirmative sentence इसमें पहले subject होता है sentence के first में subject plus has, have plus इसके संग been का use किया जाता है और verb की first form रहती है first form के संग ing का use किया जाता है और since या for का use किया जाता है negative sentence में इसमें पहले जाता होता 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 है since और for का use किया जाता है इसी तरह interrogative sentence में हम देखते हैं first number पे हम देखेंगे has, oblique have के साथ subject plus being plus verb की first form plus ing आप भी इस तरह short में सब लिख लीजे ताकि आपका एक short में notes तयार हो जाए जिससे आपको transition करने में easy रहेगा since plus has, oblique have plus subject plus being plus verb की first form plus ing अब मैं आपको यहाँ पे कुछ examples दोंगी examples of present perfect continuous tense first number पे आया affirmative sentence इसका मैं आपको example बताऊंगी वह दो बजे से सो रही है she has been sleeping since two o'clock नेक्स्ट सेंटेंस तुम सुभै से पत्र लिख रहे हो यू है बीन रिटिंग लेटर सिंस मॉर्निंग नेक्स्ट सेंटेंस उन्हों ने उन्हे पाँच दिन से से बुखार आ रहा है जा है। सद्रेश्टाइब सबस्टाइब लिख वर फाइव देश्टाइब निश्चिस समय के लिए sense का यूज़ किया जाता है और अनिश्चिस समय के लिए for का यूज़ किया जाता है next sentence माता जी एक घंटे से रामायर पर रही है इसको जह हम translate करेंगे तो इस तरह से करेंगे mother has been reading the reminder for one are अब मैं आपको बताऊंगी कुछ negative sentences के example परस नमबर पर वह दो दिन से नहीं पढ़ रही है अब यहां पर नहीं आया इसका मतलब यह negative sentence है she has not been reading for two days अब आपको next question बताऊंगी next sentence वह आधे घंटे से नदी में नहीं तैर रहा है he has not been swimming तैरने के लिए स्विम का यूज किया गया in the river for half an hour वह आधे घंटे से नदी में नहीं तैर रहा है he has not been swimming in the river for half an hour third sentence तुम दो दिन से नहीं सो रहे हो तुम दो दिन से नहीं सो रहे हो इसका translate करेंगे तो आएगा you have not been sleeping for two days तुम दो दिन से नहीं सो रहे हो you have not been sleeping for two days next sentence मैं एक सत्ता से कोई दवा नहीं ले रहा हूं इसको translate करेंगे I have not been taking any medicine for a week अब मैं आपको बताऊंगी interrogative sentences के बारे में कुछ examples दोंगी फर्स नम्बर पर क्या तुम 1990 से इस मकान में रहते हूं अब यहां पर एक question mark लग जाएगा इसको क्या होगा Have you been living in this house since 1990 नेक्स सेंटेंस मैं आपको बताने जा रही हूं सेंटेंस नम्बर टू क्या ये लड़किया दो घंटे से शोर मचा रही हैं इसको ट्रांसलेट करेंगे तो आएगा Have These Girls बहुत साई लड़किया हैं उसके लिए Have का यूज किया गया है Been Making A noise For To Us Third sentence क्या वह दो बजे से तुम्हारी रा देख रही है क्या वह दो बजे से तुम्हारी रा देख रही है Has She Been Waiting For You Since Two o'clock अब नेक्स्ट और लास्ट सेंटेंस आप लोग तीन घंटे से कोई काम शो नहीं कर रहे हैं Why Have You Not Been Doing Anything For Three As यहां पर आपका Present Tense complete होता है मैंने आपको Present Indefinite Tense, Present Continuous Tense, Present Perfect Tense और Present Perfect Continuous Tense के बारे में बताया जिसको Translation करने के में, Hindi को English Translation में बहुत ही important है Friends, मुझे उमीद है यह वीडियो आपके एक्जाम के लिए उपयोगी साबित होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो Like और Share करिए और अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो Comment करिए